नमस्कार आप सभी का स्वागत है दिली 99 टीवी पर और मैं हूं कनिका अगरवाल आज हम आए हैं जंतर मंतर पर जहां पर सुशान सिंग राजपूत के लिए प्रोटेस्ट चल रहा है और आज हमारे साथ हैं पटना से ही एक आर्टिस्ट जो सुशान के लिए स्पेशली दिली आये हैं और उनके लिए अन्याय की मांग कर रहे हैं सबसे पहले तो नमस्कार मैं दिली 99 के सभी इंटाइर टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आप दिन रात लगे हुए हैं इस मुहीम को प्रोटेस्ट करने में इस मुहीम में आप दिन रात लगके कवरिज कर रहे हैं और मैं एक बात बता दूँ कि सबसे पहले एक आर्टिस्ट एक अच्छा इंसान होता है तो सुषान सिंग राजपूत हमारे बिहार का बेटा था और बिहार की माटी की जो तिलक है वो किसी के माथे पे लग जाती है तो मतलब कि उसका वो बोलते हैं कि वो एदम सिखर पे चला जाता है और आज जो सुषान सिंग के साथ हुआ है वो पूर्णत गलत है और मैं इस बात का पूर्णत खंडन करता हूँ कि सुषान सिंग ने आत्म हत्या कर रहे है आप इस बात पर क्या कहना चाहेंगे कि CBI जो है उसकी जाच साही दिशा पे जा रही है या नहीं CBI अपना काम कर रही है CBI में अभी दूबारा 302 की मांग हुई थी तो CBI अब हत्या के अंगल से अपनी जाच कर रही है लेकिन मैं एक बात आपको बताता हूँ जहां कि अभी उड़ते उड़ते वा आ रही है कि एम्स हैं शायद उन्होंने बता दिया है कि यह आत्म हत्या है या इस तरह का कोई यह है लेकिन ऐसा कुछ तो नहीं है वो सारी देश दुनिया के सामने है यह और दूसरी बात मैं तहे दिल से माननीय मुख्यमंत्री श्री नतीश कुमार जी को धन्यवाद देना चाहूँगा जिनके अनुसंसा पे CBI जाच की मांग की गई और दूसरी बात की केंद्र सरकार में भी इसको इस मुहीम को हाथों हाथ लिया गया तो यह बताईए कि आपको लगता है कि सुशान सिंग राजपूत को अब नयाय मिल पाएगा जैसे गनेश जी और अंकित जी अंचन पर बैठे हैं तो क्या वो उनके लिए नयाय की मुहीम और तेज होगी भारत की 130 करोड जनता इस मुहीम को देख रही है इनके साथ है सारे लोग इस प्रोटेस्ट में खड़े हुए है आंदोलन आमरन अंसन हो गया है तो मैं एक बात आपको कह देना चाहता हूं कि नयाय तो मिलेगा नयाय मिलके रहेगा सत्य मेव जैते सत्य जीत सकता है सत्य प उनके फादर हो चाहे उनके भाई हो सब लोग मतलब आसपास में सारे लोग रहते हैं तो एक बात मैं आपको कहता हूं दो लाइन गाने के माध्यम से चुकि आर्टिस्ट हूं मैं तो दो लाइन गाने के माध्यम से उनके नयाय की मुहीम तेज हो सकी है जनक्रांती हो गया ह जन आंदोलन हो गया है तो मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा वो दोन लाइन के गाने से कि जिसे पहन के निकले सिवाजी निकले अपनी जान पे आज उसी को पहन के निकला अब हमारे साथ जुड़ गई है ममता काले जी जो लगातार सुशान सिंग राजपूत के लिए अवाज उठा रही है वो लगातार अलग-अलग न्यूस चैनल्स पे आकर उनके लिए इंसाफ की मांग कर रही है तो अब उनसे जानते हैं कि क्या उनको CBI पे भरोसा है क्या सुशान को नयाय मिल पाएगा बिल्कुल CBI पे ना भरोसा करने का कोई मतलब नहीं है CBI बहुत त्वरित और बहुत अच्छी गति से काम कर रही है हमारे देश की एक बहुत ही उम्दा इंवेस्टिगेटिव एजनसी है हम डे वन से ये कह रहे हैं कि ये सुशान सिंग राजपूत की आत्मात्या नहीं है ये हत्या है इसमें कोई दो राय नहीं है और ये जनता की पब्लिक की ये हम सारे लोग तमाम लोग जावाज उठा रहे हैं उनकी कोई कंस्पेरिसी तियोरी नहीं है जितने भी सुबूत हैं वो इसी और इशारा करते हैं कि सुशान सिंग राजपूत की रहस्या मई हत्या की गई है अब यहां तक बोल दिया गया है बहुत ही जिम्मेदार लोगों ने महाराश्टर मुंबई के बुला है कि 13 तारिक की रात को सुशान और रिया साथ में थे सुशान ने रिया को उनके घर में छोड़ा था एक पाटी में वो गए थे तो ऐसा क्या उस पाटी के अंदर हुआ ऐसी कौन से तथ्य हैं जो वहां पर महराश्टर की सरकार या मुंबई के सीनियर पुलिस वाले मैं सारी पुलिस को नहीं बोलते हूं सीनियर पुलिस वाले चुपाने की कोशिश कर रहे हैं और क्यों चुपाने की कोशिश कर रहे हैं, आप क्यों नहीं चानते चाहते कि हिंदूस्तान की जनता को सच्चाई मालूम पड़े, या सुशान सिंग राजपूच जो बच्चे की निर्मम तरीके से उसको मारा गया है, वो इस दुनिया में नहीं अपनी पैरवी करने के लिए, तो क्यों उस लड़के को नियाय न मिले, क्यों उस 74 वर्ष के पिता को दरदर भटकना पड़ रहा है, आप सोचे इतना हाई प्रफाइल केस है ये, इतने दो-दो डेथ हुई हैं, दिशा की और सुशान की हाई प्रफाइल केसे हैं, बड़े हाई प्रफाइल ए लिस्टर अक्टर था, जब उनको नियाय मिलने में इतना समय लग रहा है, तो महराष्ट मुंबई के अंदर कोई आम जनाता की, किसी रहस्यमाई सरकम्स्टांसेज में मृत्य हो जाए, तो आप उमीद करेंगे कि उसको नियाय मिलेगा, लगातार दिशा के लिए भी कहा जा रहा है, कि दिशा की भी निर्मम हत्या हुई है, उनको भी किसी ने उनकी हत्या की है, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? कि सो नमबर पर उसने फोन किया है, उनका जो मगेतर है, उन्होंने सारा कनफेस किया था, मिस्टर नितेश राने जी से ये सारी बाते, और उसके बात 14th फ्लोर से उसके कहते हैं कि उसने जंप करके, कूद के हत्या करिए, सोचो आप, अगर कोई 14th फ्लोर से आत्मत्या करने अगर के लिए कूदेगा, तो वह इनसान कैसे गिरेगा, ऐसE नीचे गिरेगा न वो लड़की उचलके 20 फुत दूर जाके बाहर गिरी है, ऐसा कौन आत्मत्या करता है, कौन सी लड़की आत्मत्या करेगी बिन वस्तर के इस तरीके से, कौन सी लड़की अपनी अस्मिता मा करके आजाते हैं उन हत्यारों को जिन्होंने पकड़ के इसको 20 फुट दूर पे फैका है तो कोई ना कोई तत्या है और उसके बाद देखिए अगर इसे अगर यह आत्मत्या थी अगर यह एक्सिडेंटल मौत थी तो फिर कैसे दिशा सैलियान की जो केस की जो फाइल्स हैं व सब कॉप्स की वजह से लेगसी खराब हो रही है और वो इतने घहर जिम्मेदाराना कैसे हो सकते हैं कि वो सारी की सारी फाइल डिलीट कर दे हमने ये भी देखा कि कंगना जी का भी ऑफिस गिरा दिया गया और लगातार उद्दव सरकार की मनमानी देखी जा रही है तो उस अजकार हैं जिसको मैं पूरी तरीके से फासिस्ट सरकार मानती हूं फासिजम को अगर आपको को कोई रोल मॉडल देखना असली रूप देखना है तो महराश्ट की सरकार को आज आप देखिए यह वह सरकार है जो राइट टू डिसेंट देने में विश्वास नहीं रखती चत्रपती शिवाजी महराज का नाम बदनाम करने वाले ये लोग और ये होते कौन है ये बोलने वाले कि चत्रपती शिवाजी महराज हमारे हैं इनके नहीं है खाली चत्रपती शिवाजी महराज हिंदुस्तान का गौरव मान सम्मान हमारा इतियास थे हैं और रहेंगे और मै आज आप शर्मिंदा कर रहे हो परम आदरणिया परम शद्य बाला साफ ठाकरेजी को भी जिनका मैं दिल से संबान करती हूँ जो कभी कभी भी किसी महिला का ऐसा निरादर नहीं करते जैसा कंगना का हुआ है कभी 62 वर्स के एक नेवल वेटरन को नहीं मारते कभी पत्रकारों की क्या गलती थी उन्होंने सिर्फ ये पूछा था कि ये क्या उद्दर ठाकरेजी का घर है ये क्या क्राइम है कौन से कानून की धारा में लिखावा है बताओ मुझे कौन सी CRPC IPC जो निकाल दिकालो बताओ ना दिखाओ ना हमको कहा लिखावा है कि कि किसी के घर का पता प इंटव्यू दिया जिसमें उसने खुद को सही साबित करने की कोशिश की और ये बताया कि सुशान जो है वो ड्रग लेते थे और उन्होंने आगे जाकी जब उनका अरेस्ट हुआ तब उन्होंने आगे कई नाम भी उजागर किये बॉलिवूड सेलेब्रिटीज के एक ड् होती है ये लोग नार्कोटिक्स का वाम जाने वालें उनको वी समझ जाने वाले है ये लोग खाते भी हैं और उससे पैसा कमाते वी हैं ये केवल illegal activity की बात नहीं है, ये anti-national activities की बात है, ये जब आप narcotics खरीदते हो, जब आप drugs खरीदते हो, चाइना और पाकिस्तान से आता है, आप under word से, under word से आप खरीदते हो, D company से खरीदते हो, और ये हमारा जो hard end का पैसा है, वो आप आतंकवादियों को दे रहे हो, directly, directly दे र रहा है, मान लिया, Bollywood को हमने ही कहते हैं, 100% Bollywood ऐसा है, लेकिन जितने भी लोग हैं, क्या उनको नहीं पकड़ा जाना चाहिए, क्या उनको हक है किस देश का, जो इस देश की जनता उनको बनाती है, वो उनके साथ धोका करते हैं, ये अपनी थाली की थाली, किस बात की था तुम्हारी थाली क्या भारत से अलग है, और तुम तो भारत की थाली में छेट कर रहे हो, तुम तो माँ भारती के दिल में छेट कर रहे हो, तुम तो माँ भारती के ओपर कुठारा घात कर रहे हो, तो ये तुमको किसी ने हक नहीं दिया है, और जहां तक इन सब लोगों क जनता जनारदन है जब भी जनता जागी है अच्छे अच्छों को धर्ती पर ले करके आई है तो फिर यह क्या लोग है यह सत्ता आसीन लोग सफेद वस्त्र पैने वे लोग और यह जो बॉलीवूड के सुंदर चेहरे हैं जिनके मेक अप लगा करके जो घूमते हैं वो यह न सुषान के सपोर्ट में आई हूँ मैं 17 तारिक से सुषान के लिए बोल रही हूँ और बोलती रहूंगी जब तक सुषान को न्याई ना मिले मुझे हिंदूस्तान के कानून पर समविध्यान पर न्याई प्रनाली पर हमारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी सी बी आई हो एंसी बीओ एडियो मुझे बहुत जादा उन पर भरोसा है मुझे पता है उनको न्याई मिलेगा 302 के तहट लोगों के उपर केस चलने बहुत जादा जरूरी हैं अंकित और गनेश दोनों बच्चे आज दूसरा दिन है भूकरताल से में बैटे हुए हैं वह उनके उनके में डाल करके लोग यहां खड़े हैं जस्टिस के नारे लगा रहे हैं अपने घर परिवार छोड़ करके आएं हैं कोई कोई इनका स्वार्थ नहीं है इसमें से कोई नेता नहीं है किसी ने चुनाव नहीं लड़ना है किसी को कोई पैसा नहीं दे रहा है लेकिन फिर भी आ चलना सिखाया है और हमें दोनों तारिकों से चलना आता है ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें डिली रंजी राइन टीवी